नमस्कार, मैं deepak singh आपका स्वागत करता हूं आज के इस वीडियो में। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 7 ऐसे टिप्स जिसे फॉलो करके आप network marketing बिजनेस में कामयाब बन सकते हैं। अगर आप network marketing बिजनेस स्टार्ट करना चाहते हैं या आप network marketing बिजनेस कर रहे हैं, ये 7 टिप्स आपके लिए बहुत ही फायदेमंद साबित होगी। नंबर 1 टिप्स है चूज राइट कंपनी। सही कंपनी का चुनाव करें। आजकल मार्केट में प्रतिदिन हजारों ऐसी कंपनियां आ रही हैं जिसके डायरेक्टर का माइंडसेट है मनी को रोटेट करना, मनी को सर्कुलेट करना। तो वैसे कंपनी से सावधान रहें जो आपको रातों रात करोड़पति बनने का सपना दिखाती है, जो मनी सर्कुलेट करती है, जिस कंपनी का ना तो कोई प्रोडक्ट है, ना कोई सर्विस है, ना उसका प्लान ऐसा है जिसमें आपको दिख रहा है कि इससे हमें और हमारे लोगों को, हमारी टीम को बेनिफिट हो सकता है, वैसे कंपनी का चुनाव हरगिज न करें। और दूसरा चीज कि क्या उस कंपनी में आपको ऐसा ट्रेनिंग मिलता है जिससे आपका माइंडसेट डेवलप होगा, आपकी पर्सनालिटी इन्हेंस होगी, तो उस कंपनी का चुनाव करें। अगर सिर्फ किसी कंपनी में सिर्फ पैसे की बात की जा रही है, आप करोड़पति बन जाएंगे, अरबपति बन जाएंगे और वहां पे कोई एजुकेशन का सिस्टम नहीं है, तो वैसे कंपनी का चुनाव ना करें। दूसरा टिप्स है, कंपनी ज्वाइन करने के बाद आप अपना एक गोल डिसाइड करें कि मुझे इस कंपनी से क्या चाहिए, आपका क्या गोल है, आप किस लक्ष्य को अचीव करना चाहते हैं, आपको घर बनवाना है, गाड़ी लेना है, और उसका एक टाइमिंग सेट करिए, अपना एक स्मार्ट गोल बनाइए। गोल बनाने के बाद आपको तीसरा काम क्या करना है, आपको एक लंबी लिस्ट बनाना है। जितना बड़ा हो सके उतना बड़ा लिस्ट बनाइए। आपको ये नहीं सोचना है लिस्ट बनाते समय कि ये आएगा या नहीं आएगा, ये बिजनेस करेगा या नहीं करेगा। आपको सिर्फ इतना सोचना है कि मेरी शादी हो रही है और मैं लोगों को इनवाइट करूंगा। तो आप जिनको इनवाइट करना चाहते हैं, जो भी आपके दोस्त हैं, जिनको आप जानते हैं, सबका नाम अपने लिस्ट में लिख दीजिए। network marketing बिजनेस में कामयाब बनने के लिए चौथा टिप्स है डेवलप योर स्किल्स। अब आपने लिस्ट बना लिया, अब अपने स्किल को डेवलप करिए। हाउ टू अप्रोच, लोगों को कैसे अप्रोच करेंगे, लोगों से कैसे बात करेंगे, क्योंकि अब आपको लोगों को अपने बिजनेस प्रेजेंटेशन में लेकर के आना है, उन्हें प्रेजेंटेशन दिखाना है, उनसे बात करना है, उनके सेल्स की क्लोजिंग करनी है, उनको ऑब्जेक्शन को हैंडल करना है। तो आप इन सभी स्किल को अपने अंदर डेवलप करिए। लोगों से कैसे बात करना है, कैसे अप्रोच करना है, कैसे इनवाइट करना है, कैसे सेल्स की क्लोजिंग करनी है, कैसे आपको अर्जेंसी क्रिएट करना है, इन सारे स्किल को अपने अंदर डेवलप करिए। लीडरशिप स्किल को डेवलप करिए ताकि आप एक बड़े टीम का निर्माण कर सके। और अपने स्किल को डेवलप करने के लिए किताबें पढ़िए, ट्रेनिंग्स में जाइए, मीटिंग्स में जाइए, सेमिनार्स में जाइए, वीडियो देखिए।
अपने सीनियर के साथ बैठिए, उनसे सीखिए। पांचवा टिप्स है बी कंसिस्टेंस। मोस्टली लोग network marketing बिजनेस में असफल इसलिए हो जाते हैं कि वो हर काम को टालते रहते हैं, टालते रहते हैं। अरे यार मैं तो दो लोगों को अप्रोच कर दिया, अब मुझे क्यों अप्रोचिंग करना है, अब मुझे क्या लोगों को प्लान दिखाना है, अब जिनको मैंने ज्वाइन करवाया है अब वो लोग बुलाएंगे, अब वो लोगों को ज्वाइन करवाएंगे, मेरा तो काम हो गया। और वो कंसिस्टेंसी के साथ काम को नहीं करते हैं। और अगर आपकी कंसिस्टेंसी ब्रेक होगी तो आपकी सफलता में ब्रेक आ जाएगा। इसीलिए अपने कंसिस्टेंसी को मेंटेन रखें, प्रतिदिन लोगों को अप्रोच करें, कोशिश करें कि प्रतिदिन कम से कम दो लोगों को प्लान दिखाएं। अगर आप प्लान खुद से नहीं दिखाते हैं, अगर आपके कंपनी के द्वारा प्लान दिखाया जाता है तो वहां पर एक या दो लोगों को प्रतिदिन उस मीटिंग में जरूर लेकर के आएं। नेक्स्ट है स्टे पॉजिटिव। हमेशा पॉजिटिव रहे, सकारात्मक बातें करें, खुद से सकारात्मक बातें करें, अपने टीम से सकारात्मक बातें करें। जो लोग निगेटिव बातें करते हैं, जो भी लोग आपको गुमराह करने की कोशिश करते हैं, इस बिजनेस के बारे में बुराइयां करते हैं, वैसे लोगों से दूर रहे हैं, क्योंकि निगेटिविटी संक्रामक होती है। जो एनर्जी होता है वो कंटेजियस होता है। अगर आप निगेटिव लोगों के संगत में रहेंगे, निगेटिव बातें सुनेंगे तो आप भी निगेटिव हो जाएंगे और आप इस बिजनेस को छोड़ देंगे। इसीलिए कोशिश करें हमेशा पॉजिटिव रहे, खुद से पॉजिटिव बातें करें और जिन भी लोगों से आप बातें करें उनसे ही पॉजिटिव बातें ही करें। गोल को लेकर के बातें करें, गोल कैसे अचीव होगा उसके लेकर के बातें करें, अपने ड्रीम के बारे में बात करें, स्किल डेवलपमेंट को लेकर के लोगों से बात करें कि लोगों के अंदर स्किल और कैसे डेवलप करना है। अगर किसी के अंदर कोई कमियां दिख रही है तो उसे सुधार करें। अगर आप चाहते हैं कि network marketing बिजनेस में आप कामयाब बने तो आपको नेक्स्ट काम क्या करना है, यूज सोशल मीडिया। क्योंकि आज मोस्टली लोग सोशल मीडिया पे शिफ्ट हो चुके हैं। आज हर किसी के पास स्मार्टफोन है और स्मार्टफोन के अंदर व्हाट्सएप, इंस्टाग्राम और फेसबुक है। और अगर आप इसका इस्तेमाल करना सीख गए, अगर आप इसे एक टूल की तरह इस्तेमाल करना सीख गए, लीड लेकर के आना फेसबुक से, इंस्टाग्राम से, फिर उनको अपने बिजनेस प्रेजेंटेशन में लेकर के आना फेसबुक के जरिए, उनसे बात करना फेसबुक के जरिए, उनसे फॉलो करना, सोशल मीडिया की मदद से लीड जनरेट करिए, लोगों को आप उन्हें बिजनेस प्रेजेंटेशन में इन्वाइट करिए, जूम के माध्यम से उन्हें प्लान दिखाइए, उनकी सेल्स की क्लोजिंग करिए। और नेक्स्ट टिप्स है फोकस ऑन हेल्पिंग अदर्स। लोगों की मदद करने की भावना रखें। आज भारत में जो इतनी बेरोजगारी है उसे दूर करने का भावना रखें कि अगर कोई इस बिजनेस में आएगा तो वो भी पैसा कमाएगा। सिर्फ अपने कमाने की बात ना करे, सिर्फ अपने ड्रीम के बारे में ना सोचे, सामने वाले के ड्रीम के बारे में सोचे, जिसको प्लान दिखा रहे हैं उसके ड्रीम के बारे में सोचे, जो आपके साथ आ गया उसके ड्रीम कैसे पूरा होगा इस बारे में बात करें और इस बारे में अपनी सोच को रखें। अगर आप दूसरे लोगों की सेवा की भावना रखते हैं तो आप इस बिजनेस में बहुत बड़ी कामयाबी हासिल करेंगे। इस वीडियो में मैंने जितने टिप्स आपसे शेयर किए हैं उसे आप फॉलो करें और आप भी नई ऊंचाइयों को छुए। I hope कि यह वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया है तो लाइक कर दीजिएगा और कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा कि यह वीडियो आपको कैसा लगा। चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।